Welcome to prakhar academy. आपका स्वागत है आपके चैनल में और शुरुआत होती है हमारी मोटिवेशनल थॉट के साथ। आज का थॉट है, डर कहीं और नहीं, बस आपके दिमाग में होता है। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? और नहीं हैं तो आप इन एग्जाम्पल से सहमत हो जाएँगे। देखिए, जो बच्चा जन्म लेता है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता आप उसके हाथ में क्या दे रहे हैं क्या नहीं दे रहे हैं, वो किसी भी चीज़ से खेलता रहता है। बहुत से एग्जाम्पल आपने देखे होंगे, छोटा बच्चा जो है सांप को पकड़ करके खेल रहा है। तो होता यह है कि बहुत सारे माँ-बाप जो हैं यानी पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों को डराने के लिए कुछ ऐसी बातें कहते हैं, जैसे कि बच्चा सो नहीं रहा है तो उसको कहेंगे देख भाई अभी भूत आ जाएगा, तुम सो जाओ, तो बच्चा डरने लगता है। बच्चे को बोल देते हैं देखो वो छिपकली है, मैं उससे तुम्हें कटवा दूँगा, अगर तुम नहीं माने तो मैं उससे तुम्हें कटवा दूँगा। या कह देंगे भाई यहाँ पर ये तार जो है इससे करंट लग जाएगा। ये सब हम लोग अपने बच्चों की सेफ्टी के लिए कहते हैं, बट डर को पैदा करते हैं साथ ही साथ। जो हम डर पैदा कर रहे हैं वो कहाँ पैदा हो रहा है? वो हो रहा है दिमाग में। यानी डर डेवलप होता है दिमाग में। बॉडी क्या है? बॉडी तो बेचारी दिमाग के साथ साथ जो जो माइंड आपका, अ, गवर्न करता है, बॉडी उसका, उसका सहयोग करती है। यानी बॉडी की कंडीशन वही है उस गजल की तरह कि अपनी मर्जी से कहाँ अपने सफ़र के हम हैं, रुख हवाओं का जिधर का है उधर के हम हैं। तो यानी जहाँ माइंड चाहता है बॉडी उसी राह की तरफ चल पड़ती है। एक प्यारा सा एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं। एक बार की बात है, एक किस्सा मैं आपको सुना रहा हूं, दो मिनट आपके लगेंगे लेकिन आपको याद आ जाएगा, आपको पता लग जाएगा कि स्ट्रेंथ क्या चीज होती है और बिना डर के आदमी क्या कर सकता है। दो बच्चे थे और वो गाँव में रहने वाले दो बच्चे और खेल रहे थे, और खेलते खेलते वो कहाँ पहुँचे? वो पहुँचे खेत पर, और खेत पर खेलते खेलते वो उनमें से एक बच्चा जो था वो रस्सी के सहारे नीचे से पानी ले रहा था कुएँ से, और कुएँ से पानी लेने के दौरान वो क्या हुआ, वो गिर गया। अब जब वो बच्चा गिर गया तो गिरने के बाद जो दूसरा बच्चा उसी की उम्र का था, मुश्किल से वो लोग नौ या दस साल के रहे होंगे, तो दूसरे बच्चे ने उसे ताकत के सहारे यानी उस रस्सी के सहारे क्या किया, उस कुएँ से बाहर निकाल लिया। अब उस कुएँ से, मैं शॉर्ट में बता रहा हूं आपको, जब कुएँ से बाहर निकाल लिया तो वो उन्हें पता ही नहीं था उन्होंने क्या कारनामा कर दिखाया, लेकिन क्योंकि उन्होंने वो कारनामा किया था तो उन्होंने जाकर के इस बात को अपने गांव में कहा, और गांव में सब लोग उनकी मजाक लेने लगे, अरे रहने दो, तुमने मतलब अपने बराबर का ये बच्चा जो है वो पानी से निकाल लिया, मतलब कुएँ से बाहर निकाल लिया, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है, तुम झूठ बोल रहे हो।
तो अब उनकी बात कोई मानने के लिए तैयार नहीं, लेकिन जैसे कि हर परिवार में एक बुजुर्ग होता है, बुजुर्ग का मतलब यानी कोई होशियार आदमी होता है, तो उन्होंने जब वो पहुँचे एक बुजुर्गवार के पास, तो उन्होंने कहा कि ये बच्चे झूठ नहीं बोल रहे हैं, ये बच्चे सच बोल रहे हैं, ये बच्चे सच बोल रहे हैं, इन्होंने ऐसा कारनामा कर दिखाया है, इस बच्चे ने दूसरे बच्चे की जान बचाई है, उसने वास्तव में अपनी ताकत के बराबर ताकत रखने वाले दूसरे बच्चे को कुएं से खींच लिया है। क्यों खींच लिया है? लोगों ने पूछा, अच्छा ये बताइए क्यों खींच लिया है? उनके कोई उन्हें क्योंकि ये बताने वाला नहीं था कि तुम ये कार्य नहीं कर सकते। उन्हें ये पता नहीं था कि तुम ये कार्य नहीं कर सकते, किसी ने उनको रोका नहीं था, किसी ने उन्हें कभी उनकी एफिशिएंसी पर शक नहीं किया था, इसलिए वो ये काम कर पाए और इसलिए वो ये काम कर पाए। और ऐसे ही आप भी किसी भी चीज़ को अंजाम दे सकते हैं। मैं पॉजिटिव मैनर में कह रहा हूँ, मैं फिर से रिपीट करूंगा कि आप सक्सेस को अचीव कर सकते हैं अगर बशर्ते आप उन लोगों के उस जहर को अपने कानों में ना भरने दे जो आपसे लगातार कहते हैं कि तुम नहीं कर पाओगे। You can do it. जब तक कि आप इस जहर को निकाल कर नहीं फेंक देते, जब तक आप इस जहर को नहीं सुनते, अपने मन में नहीं लाते, अपने, अपने दिमाग में नहीं लाते, कोई दुनिया की ताकत आपको फेल नहीं कर सकती। चलिए खैर इसी थीम के साथ हम आगे बढ़ते हैं और हमारा क्वेश्चन है, पहला प्रश्न आता है कि इसी सप्ताह में यास नामक चक्रवात आने की संभावना व्यक्त की गई है, यह किस तट को प्रभावित करेगा या किस तट पर ये जो यास नाम का चक्रवात साइक्लोन आने वाला है वो किस तट को प्रभावित करेगा? वो भारत के पूर्वी तट को प्रभावित करने वाला है। तो बट ऑब्वियस है, पूर्वी तट पर जो राज्य हैं, राज्यों में कौन-कौन से राज्य हैं? उड़ीसा है, पश्चिम बंगाल है, आंध्र प्रदेश है और तमिलनाडु। तो बताया तो यही जा रहा है कि वो आपका पश्चिम बंगाल और उड़ीसा को हिट करेगा, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं, क्योंकि ऐसा कोई टारगेटेड मिसाइल नहीं होती है साइक्लोन। हमें ये पता है कि बंगाल की खाड़ी में आकर के वो किसको प्रभावित करने वाला है, वो हमारे पूर्वी तट को यानी ईस्टर्न कोस्टल एरिया को अफेक्ट करेगा। चलिए अब एक बात और कि यास नाम देने वाला जो देश है वो कौन है? ये नाम दिया है किसने? ओमान। ओमान ने ये नाम दिया है। आपको पता होगा अभी एक और तूफान आया है जिसका नाम ताउते था, जिसने हमारे वेस्टर्न कोस्ट को हिट किया, और ये नाम उसको ताउते देने वाला कौन था? उसको नाम देने वाला था म्यांमार, जिसका मतलब मैंने बताया था आपसे, क्या बताया था कि शोर करने वाली छिपकली। चलिए खैर अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और अगला प्रश्न हमारा क्या है? अगला प्रश्न है किस देश ने एक महासागर निगरानी उपकर उपग्रह जिसका नाम हेयंग टू डी है अभी लॉन्च किया है? तो मैं आपको बता दूं कि महासागर की निगरानी करने के लिए एक उपग्रह को लॉन्च किया गया है और ये है चाइना के द्वारा इस उपग्रह को लॉन्च किया गया।
ये उपग्रह जो हेयंग टू डी है, ये लॉन्ग मार्च फोर बी के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये समुद्री आपदाओं के समय उसकी सूचना आपको समय से देने में देने में समर्थ है। ठीक है, अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? वो मनाया जाता है 18 मई को। देखिए ऑब्जेक्टिव क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस को मनाने का ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? देखिए हमारे जो संग्रहालय यानी जो म्यूजियम है, तो म्यूजियम क्या करते हैं, जो हमारा कल्चर है उस कल्चर को संभाल कर रखते हैं, यानी हमारी उन यादों को, हमारे हमारी उन उस संस्कृति को संभाल कर रखती है और हम हमारे जो लोग हैं उन्हें इस संस्कृति को संभालने में या उनका संरक्षण करने में और सहयोग करना चाहिए। तो इसीलिए इस दिन को हम लोग याद करने के लिए मनाते हैं। किसके रूप में? अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। थोड़ी सी बात चाहें तो मैं बता सकता हूँ इसके बारे में, वीडियो लंबा हो जाता है इस वजह से मैं इसको रोकता रहता हूँ, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूँ। अंतर्राष्ट्रीय जो संग्रहालय दिवस है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा घोषित किया गया है और ये कब से मनाया जा रहा है? ये मनाया जा रहा है वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से। उन्नीस सौ तिरासी में 18 मई को जो आपका संयुक्त राष्ट्र संघ है उसने संग्रहालय की विशेषता और महत्व को समझते हुए अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाने का निर्णय लिया था। उद्देश्य मैं बता चुका हूँ, जन सामान्य में संग्रहालयों के प्रति जागरूकता यानी जन जागृति फैलाने के लिए है और साथ ही हमारी जो प्राचीन परंपराएं रही हैं उन परंपराओं का ध्यान रखने के लिए, उनके प्रति आपको बताने के लिए कि भाई किस तरह की हमारी संस्कृति रही है। मेरे ख्याल में इतना काफ़ी होगा। अब अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। लंदन का उप मेयर किसको नियुक्त किया गया है? एक सेकंड, मुझे लग रहा है कि शायद मैंने थोड़ा सा डिटेल लिया था, बिल्कुल क्लिप लिया है। The Indian Express, the International Museum Day, how many of these prominent museum from around the world have you visited? चलिए खैर छोड़िए, ये इतना डिटेल नहीं है, बस मैंने आपको बताने के लिए इस्तेमाल किया था। अगला प्रश्न आ रहा है उसके बाद, लंदन का उप मेयर, ये लंदन का जो उप मेयर है वो किसको नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है राजेश अग्रवाल को। राजेश अग्रवाल जी आप देख सकते हैं, ट्रिब्यून ने इसे कवर किया है। India born entrepreneur Rajesh Agarwal has been reappointed as a London deputy mayor for business by mayor Sadiq Khan. आपको पता होगा जो आपके मेयर हैं वहाँ पर वो कौन है, वो सादिक खान है। और ये क्या बने हैं? ये बने हैं डेप्यूटी गवर्नर, ठीक है। As Khan made jobs jobs jobs, उन्होंने अपना जो भाषण दिया था उसमें जॉब्स की बात की थी, a top priority for his next term in office. Agarwal also committed, और जो मिस्टर राजेश अग्रवाल है उन्होंने कमिट किया था himself to be the agenda on Thursday and made a pledge to focus on a fairer and greener recovery for the UK capital from the corona virus pandemic. ठीक है, ये कुछ जानकारी हुई इनके बारे में। अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि एमएमए खिताब को जीतने वाले पहले भारतीय मूल के फाइटर कौन हैं? तो ये भारतीय मूल के फाइटर कौन हैं? अर्जन सिंह हैं। ये आप देख सकते हैं, Arjan Singh Bhullar had won the gold medal in free style wrestling in 2000। ये पुराना है तो आप समझ सकते हैं अर्जन सिंह के बारे में है ये। ठीक है, अब अगला प्रश्न है इसके बाद 2020 मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज़ के विजेता घोषित किए गए। किसको विजेता घोषित किया गया? शंकर बाला सुब्रमण्यम जो कि रसायन विज्ञान मेडिसिन में हैं, और डेविड क्लेनरमैन जो बायोफिजिक्स केमिस्ट हैं। किसके लिए? सीक्वेंसिंग टेक्निक के विकास के लिए, क्योंकि जिससे जो सीक्वेंसिंग का जो टाइम है उस टाइम को, डीएनए का जो प्रोसेसिंग टाइम होता है उस टाइम को रिड्यूस करने के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। और ये एक द्विवार्षिक पुरस्कार है जो टेक्नोलॉजी एकेडमी ऑफ फिनलैंड के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके बाद, हाल ही में सिक्सटी नाइन्थ मिस यूनिवर्स 2020 कौन रही हैं? तो ये रही हैं आपकी एंड्रिया मेजा। और एंड्रिया मेजा के बारे में आप ये देख सकते हैं, ये न्यूज़ है। Miss Universe 2020 Miss Mexico Andrea Meza gets the crown, who is she? Miss Mexico Andrea Meza was crowned as the 69th Miss Universe. The model, who is also a software engineer, has become the third Mexican woman to hold the title. तो ये थोड़ी सी सूचना उसके बारे में। अब अगला प्रश्न आता है इसके बाद कि किस राज्य ने मुख्यमंत्री, किस मुख्यमंत्री ने H I T Covid app launch किया? तो ये लॉन्च किया किसने? नीतीश, नीतीश ने, नीतीश जो मुख्यमंत्री हैं, और कहाँ से हैं? बिहार से हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आता है कि टेंथ इटालियन ओपन किसने जीता है? तो टेंथ इटालियन ओपन जीतने वाले राफेल नडाल हैं, जिन्होंने नोका, नोवाक जोकोविच को हरा करके ये खिताब अपने नाम किया। ये आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं इटालियन ओपन राफेल नडाल। तो इसके बाद अगला प्रश्न आता है गो एयर, गो एयर का नाम हाल ही में बदल करके क्या कर दिया गया? ये किया जा रहा है गो फास्ट, गो फास्ट के नाम से आप इसको पहचानेंगे। अब अगला प्रश्न आता है कि बैंक ऑफ इंडिया के बोर्ड में नामित निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये है वंदिता कौल। कौन है? वंदिता कौल हैं। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस राज्य सरकार के द्वारा प्रत्येक गांव को पूर्ण टीकाकरण यानी कि 100% वैक्सीनेशन करने के लिए कितना धन उपलब्ध कराने की घोषणा की गई है? तो मैं आपको बता दूँ, इसके लिए पंजाब जो राज्य है वो 10 लाख रुपए प्रति गांव उपलब्ध कराने की बात की गई है। ठीक है, तो ये पंजाब के बारे में है। मैं आपको बता दूं, इन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह ने क्या किया था, एक ट्वीट किया और कहा कि interacted with sarpanch sarpanches of Punjab today is seek their active support in fighting COVID-19 together and increasing the pace of testing and vaccination in all our villages, fulfilling our promise, have announced a special grant of rupees 10 lakh to villages getting 100% vaccinated. तो ये कुछ बात हुई किसके बारे में जो उन्होंने ट्वीट करके बताया। अब अगले प्रश्न पर आते हैं। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये पंजाब है आपका, पंजाब को आप पहचान सकते हैं, ये पंजाब है। और ये पंजाब किससे टच होता है, इंटरनेशनल बॉर्डर पाकिस्तान के साथ टच हो रहा है। और आप ऊपर देखें तो ये आपका हिमाचल प्रदेश से टच हो रहा है, हरियाणा के साथ, राजस्थान के साथ। ठीक है, तो ये रीज़न आप देख सकते हैं, यहाँ ऊपर की तरफ भी आपका ये टच हो रहा है। तो जे एंड के, तो ये वाला सेक्शन आप देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वास्तव में पंजाब का कंडीशन कहाँ पर है। और मुख्यमंत्री तो आपको पता ही होगा, मुख्यमंत्री जो हैं वो कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं। और भाई राजधानी जो है इसकी वो कौन सी है, राजधानी है चंडीगढ़। चलिए आगे बढ़ते हैं। विनियर्ड विंड प्रोजेक्ट का संबंध किस देश से है? तो ये है आपका अमेरिका के साथ। किसके साथ है? अमेरिका के साथ। ये आप देख सकते हैं the intrigue sorry the Vineyard wind project जो है वो किसके साथ संबंधित है? वो अमेरिका के साथ है। अमेरिका ने क्या किया है, अमेरिका जो है वो आपका अभी बात उन्होंने की थी कि हम जो है वो ऐसी एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे जिससे कि कार्बन एमिशन जो है वो कम से कम हो। तो उसी की ये मुहिम है जिसके चलते वो क्या करेंगे, वो ऑफशोर ऑफशोर रूप से वहाँ पर जितना भी आपका क्या बोलते हैं जो विंड मिल्स होती हैं, विंड मिल्स की सहायता से वहाँ पर क्या डेवलप करेंगे, वो एनर्जी डेवलप करेंगे। और उस एनर्जी के इस्तेमाल करने के कारण क्या होगा, उनका जो वादा है कि वो लोग धीरे धीरे करके जो कार्बन एमिशन है उसे कम करने वाले हैं, तो उसी को लेकर ही के ये विनयार्ड विंड प्रोजेक्ट है। ठीक है, अगला प्रश्न आता है Sikkim a history of intrigue and alliance, ये कौन है, किन्होंने इसको लिखा है? तो इसको लिखने वाले जो हैं वो कौन हैं, उसे लिखने वाले हैं प्रीत मोहन सिंह। किन्होंने लिखा है इसको? इसको लिखा है प्रीत मोहन सिंह ने। और प्रीत मोहन सिंह जी ने इसके बारे में बताया कि किस तरह से ये डेवलप हुआ, मतलब सिक्किम जो है वो किस तरह से बाईसवें राज्य के रूप में भारत में शामिल हो, उसकी पूरी स्टोरीज में शामिल है।
चलिए इसके बाद अगले प्रश्न पर आते हैं, जो आपके एम एस नरसिम्हन हैं, तो वो जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो वो कौन थे? तो वो थे एक मैथमेटिशियन। कौन थे वो? वो थे एक मैथमेटिशियन। शायद मैंने शामिल किया उनको, नहीं किया है, चलिए कोई बात नहीं, शामिल किया है। चलिए, mathematician M S Narasimhan passes away, known for the Narasimhan Seshadri theorem. The mathematician was the only Indian to receive the King Faisal International International Prize in the field of science. तो आप समझ सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण व्यक्ति रहे हैं वो, जिन्होंने ये क्या कहते हैं उसको, मैथमेटिक्स की दुनिया में काफ़ी कुछ काम किया। अब थोड़ा सा उनके बारे में जान लेते हैं। अगर हम बात करें इनके बारे में, नरसिम्हन जी के बारे में, was an Indian mathematician. His focus areas included the number theory, algebraic geometry, representation theory, the partial differential equations. He was a pioneer in the study of the moduli spaces of holomorphic vector bundles on the projective varieties. His work is considered the foundation of Kobayashi-Hessian correspondence, जिसका मतलब है डायरेक्टली कि डिफरेंशियल ज्योमेट्री से उनका रिलेशन था, and algebraic geometry of the vector bundles. देखिए मैं इसमें कम ही बताता हूँ क्योंकि जो मैथ्स से नहीं है उनके लिए काफ़ी बोरिंग हो जाएगा। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। कॉप 26 पीपल्स एडवोकेट किसे नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है सर डेविड एटनब्रो को। किसको किया गया है? सर डेविड एटनब्रो। आप देख सकते हैं द हिंदू ने उसको कवर किया। UK names the David Attenborough COP 26 people's advocate. ठीक है, तो ये थोड़ा इंफॉर्मेटिव है। अब आप आगे देख सकते हैं, अगला प्रश्न आएगा, फीफा वर्ल्ड कप से खुद को बाहर करने वाला देश कौन सा है? तो ये है आपका उत्तरी कोरिया। जो नॉर्थ कोरिया है उसने इसको एग्जिट किया, ये बताते हुए कि कोविड नाइन्टीन है और इसके चलते हम लोग खेलना पसंद नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये हुआ आपका फीफा के बारे में। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आता है कि कोविड फतेह, कोविड फतेह किस राज्य के द्वारा कोविड के विरुद्ध अभियान चलाया गया? पंजाब। ऐसे भी पूछ सकते हैं वो कि कोविड मुक्त पिंड ऐसे करके भी उन्होंने कुछ किया है, तो ये भी आपका पंजाब ही है। अब अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अगला प्रश्न आता है कि जो सैटेलाइट इंटरनेट सेवा है वो प्रदान करने के लिए गूगल क्लाउड ने किसके साथ साझेदारी की है? तो ये स्पेस एक्स के साथ की है। स्पेस एक्स किसकी कंपनी है? एलॉन मस्क की, सबको पता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में विधान परिषद के गठन का निर्णय लिया गया है। तो विधान परिषद का जो गठन करने की बात की गई है वो किसके द्वारा? पश्चिम बंगाल। देखिए थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ, रीजन ये है, ये थोड़ा काम का प्रश्न है। तो आपको पता ही होगा कि विधान परिषद जो है पहले सात राज्यों में थी, जिनमें से एक जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जिस वक्त आपका दो यूटी में बदला है तो उसके बाद वो समाप्त हो गई। तो यूटी में बदलने के बाद वो समाप्त हो गई, लेकिन अब कितने रह गए राज्य? तो अब हैं छः राज्य। छः राज्य ऐसे हैं जहाँ पर क्या है, वहाँ पर है आपकी क्या बोलते हैं इसको, विधान परिषद। तो कौन कौन से हैं वो, तो आप याद कर लीजिए, बड़ा आसान है। यूपी और बिहार, देखिए दोनों का बॉर्डर टच होता है, आप याद कर सकते हैं। यूपी और बिहार करके आप याद कर लीजिए। फिर आप याद कीजिए महाराष्ट्र और कर्नाटक, महाराष्ट्र के जस्ट नीचे कर्नाटक है, तो बड़ा आसान है याद करना, ठीक है। तीसरी बात आप याद कीजिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। देखिए आपको पता होगा आंध्र प्रदेश ही पार्टीशन होने के बाद आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में बटा है, तो बड़ा आसान है इसको याद करना कहाँ कहाँ पर आपकी विधान परिषद है, ठीक है। और थोड़ी सी बात मैं इसके बारे में बता देता हूँ, ये जो विधान परिषद का गठन होता है ये किस अनुच्छेद के माध्यम से होता है, तो ये होता है आपका 169 अनुच्छेद से, ठीक है। जिसमें क्या जरूरी है कि आपका जो वोटिंग है वो आपका 50% आपको मिल जाए, मतलब 50% प्लस वन मिल जाए, यानी कि आधे से अधिक। और साथ ही जो प्रेजेंट सदस्य होंगे तो उन प्रेजेंट सदस्यों के दो तिहाई से ये आपका पारित हो जाना चाहिए, ठीक है। और अगर ऐसा करके बात को भेजा जाता है आगे तो वो क्या है, वो आपका सिंपल बहुमत से पारित हो जाता है, ठीक है। चलिए खैर बहुत डिटेल में विधान परिषद को मैं समझाऊंगा कभी, अभी आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने आश्रम स्कूलों के डिजिटल परिवर्तन के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। आपको पता होगा सीईओ सत्या नाडेला हैं, और जो आप जनजाति मामलों की बात कर रहे हैं तो उसके मंत्री कौन हैं, अर्जुन मुंडा हैं। अगला प्रश्न है कि जो मोख्तर आउने हैं वो दोबारा किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं किसके, माली के। माली के प्रधानमंत्री हैं, उसकी जो राजधानी है वो बमाको है और करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक है। किस मुख्यमंत्री ने H I T Covid app launch किया है? तो ये लॉन्च करने वाली नीतीश गवर्नमेंट है, यानी बिहार से हुआ है। और उसके बाद कि राजनारायण जिनका हाल ही में निधन हुआ वो कौन थे? तो वो थे एक तमिल लेखक जिन्हें कीरा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉमन क्रेन पक्षी कितने समय के बाद आयरलैंड लौटा है? तो ये लौटा है तकरीबन 300 साल के बाद, और ये 300 साल के बाद लौटा है क्योंकि एक लंबे समय के बाद आया है, तो बट ऑब्वियस है इसको आपका एक मुख्य विषय है, एनवायरनमेंट के बेसिस पर ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि गूगल ने किस देश में अपना वैश्विक उत्पाद न्यू शोकेस लॉन्च किया है? तो ये किया है भारत में। ये भी मुख्य खबर है कि किस देश ने शक्तिशाली कंप्यूटर सिमोर्ग बनाया है, और पूरा छाया हुआ है क्वेश्चन। तो ये बनाने वाला देश है ईरान, और इसका नाम एक प्राचीन समय के पक्षी के नाम पर रखा गया है। कैपिटल तेहरान है, करेंसी ईरानियन रियाल है, और उसके बाद जो प्रेसिडेंट है वो हसन रूहानी है। और ये आप देख सकते हैं, Iran gains the HPC capacity capabilities with launch of Simorgh super computer.
May 18, 2021, Iran is said to be developing the domestic supercomputing technology to advance the processing of uh, processing of scientific, economic, political and military data and to strengthen the nation's position in the age of AI यानी artificial intelligence and big data. On Sunday, the Iran unveiled the Simorgh supercomputer, which will be deliver one petaflops of performance according to the state-run news. खैर हम अभी उतना डिटेल नहीं करेंगे, देखिए हम न्यूज़पेपर के बेसिस पर कह रहे हैं, हमें भी नहीं पता है कि उसकी कैपेसिटी कितनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य के सरकार ने कोविड ड्यूटी के दौरान मारे जाने वाले कर्मचारियों के परिजनों को नौकरी देने का निर्णय लिया है? तो ये है आपका प्रदेश मध्य प्रदेश। गवर्नमेंट जो है वो शिवराज सिंह चौहान जी की है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके बाद, किस देश ने स्कूलों में विदेशी पाठ्यक्रम के शिक्षण को रोकने का फैसला किया है? तो ऐसा करने वाला चाइना है। चाइना ने किंडरगार्टन से लेकर नाइन्थ तक आ, क्या किया है कि जो आपकी जो फॉरेन कोर्सेज हैं, यानी जो भी विदेशी पाठ्यक्रम है उसको रोक दिया है। ठीक है, उसको अब उनके बच्चे नहीं पढ़ेंगे और खैर उनकी अपनी मर्जी है, वो कुछ भी कर सकते हैं। अगला है जो मोमा मार्केट की बात है, उसका शुभारंभ किस राज्य के द्वारा किया गया है? तो ये करने वाला प्रदेश है मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उसके बाद, सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के जो कंपनी हेड हैं वो कौन बने हैं? तो वो बने हैं सतोशी उचिदा। सतोजी सतोशी उचिदा जो हैं उसके क्या बने हैं? कंपनी हेड बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि फरजाद बी गैस ये परियोजना से बाहर होने वाला हाल ही में देश कौन सा है? तो ये देश है भारत, आपको पता होगा मिडल ईस्ट में जब ये हुआ क्राइसिस शुरू हो रखा है, ये Hamas and you know Israel के बीच में जो चल रहा है और बाकी अरब कंट्रीज़ एंड जो भी है डेवलपमेंट्स, उसके बाद ये हुआ है। ठीक है, अब अगला प्रश्न आता है कि पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया है किसको? मोइद यूसुफ को। किसको किया गया है? मोइद यूसुफ को किया गया है। और ये अब उनके क्या बने हैं? वो नए सलाहकार के रूप में, ये एक नई डेवलपमेंट है। ठीक है, और इसके बाद अगला प्रश्न आता है इसके बाद एक रिपोर्ट के अनुसार ज़्यादा काम करने की वजह से जो है वो सात लाख पैंतालीस हज़ार लोगों की मृत्यु हो गई थी। और ये स्टडी किस ऑर्गेनाइजेशन ने की? तो इसको करने वाले हैं आईएलओ यानी इंडियन लेबर ऑर्गेनाइजेशन और WHO world health organisation. ठीक है, दोनों ही बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं।
एल्डर लाइन क्या है? देखिए, वरिष्ठ नागरिकों के लिए एल्डर वर्ड यूज़ किया गया है और जैसे हेल्पलाइन होती है इसी तरह से एक एल्डर लाइन है जिसमें वरिष्ठ नागरिकों की देखभाल के लिए केंद्र सरकार के द्वारा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आता है, एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया है। उसके बाद आता है आपका स्टार एक्सपोर्ट हाउस अवार्ड किसने जीता है? तो ये हाल ही में जीतने वाली जो लिमिटेड कंपनी है उसका नाम Shri Malani farms private limited है। बिजनेस स्टैंडर्ड ने इसको कवर किया। Shri Malani farms private limited wins the star export house award by the ministry of commerce and industry. ये आप देख सकते हैं Hyderabad, Telangana, India, May 18, A N I and business wire India. Shri Malani farms private limited won the coveted uh, state export house award from the Ministry of Commerce and Industry. The certification is valid for 5 years between 2021 to 26. ठीक है, और ये काफ़ी बड़ी सूचना है तो आप देख सकते हैं। Thanks for watching this video. आपने लास्ट तक देखा, इसके लिए आपका आभार, और उम्मीद करता हूँ कि आपको अगर ये कंटेंट पसंद आए तो please like, subscribe and share. Have a good night.